हाय एवरीवन, दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का ये वीडियो हमारा बहुत ही बेसिक होने वाला है। बेसिकली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं subscript और superscript का हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर में यूज़ कैसे करते हैं। subscript और superscript का बेसिकली यूज़ हम करते हैं किसी भी केमिकल फार्मूला या फिर मैथमेटिकल फार्मूला हो, उसको दर्शाने के लिए, उसमें नंबरिंग करने के लिए हम subscript और superscript का यूज़ करते हैं। इसको हम दो तरीके से बेसिकली यूज़ कर सकते हैं अपने एक्सेल शीट के अंदर में। हम दोनों मेथड देखेंगे हम कैसे करते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे आ जाते हैं पहले वाले में, जिसमें हमें subscript यूज करना है। फर्स्ट कॉलम में हमें फॉर्मूला दिया हुआ है, केमिकल फार्मूला डिफरेंट, और सेकंड कॉलम में हमें यानी कि superscript वाले subscript वाले कॉलम के अंदर में हमें शो करना है सी ओ टू को सी ओ टू subscript के अंदर में, राइट। तो चलिए हम फार्मूला लिखते हैं। सबसे पहले सी ओ टू लिखेंगे, देन हमें ये चीज़ टू को यहाँ से करना है, फिर हमें जाना होम टैब में, टू को सिलेक्ट करने के बाद होम टैब में आना है और यहाँ पे आपको आना है, राइट। फॉन्ट सेटिंग में, फॉन्ट सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको इफेक्ट्स वाले में तीन ऑप्शंस मिलेगा, स्ट्राइक थ्रू, superscript और subscript. हम subscript डालना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको चेक कर देंगे, देन ओके प्रेस करेंगे। ओके प्रेस करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे C O two, C O two जो कि टू हमारा अब subscript में है। इसी तरह एच टू ओ को हम डालेंगे यहाँ पे subscript के अंदर में, तो पहले फॉर्मूला लिख देंगे हम एच टू ओ, देन यहाँ से हम टू को सेलेक्ट करेंगे। अगेन आपको आना है होम टैब में, होम टैब में आने के बाद फॉन्ट सेटिंग में आना है और यहाँ से subscript को सिलेक्ट करना है, देन ओके प्रेस करेंगे हम तो हमारा subscript यहाँ पे एच टू ओ आ जाएगा। Then again C H three C O H हमारा इथेनॉइक एसिड, हम इसमें फार्मूला लिखेंगे C O O sorry C C H three C O O H, then three को हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ से। इसको सेलेक्ट करने के बाद हमें होम टैब में आना है, फॉन्ट सेटिंग में आना है। फॉन्ट सेटिंग्स में आने के बाद आपको subscript को सेलेक्ट करना है, देन ओपन प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इथेनॉइक एसिड हमारा थ्री यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पे subscript में आ गया। अब हमारा है N two, N two press करेंगे, टू को हमें subscript में दिखाना है तो इससे सेलेक्ट करेंगे, देन जाना है हमें होम टैब में। होम टैब में आने के बाद फॉन्ट सेटिंग्स में आना है, देन subscript सेलेक्ट करेंगे, ओके प्रेस करेंगे, राइट। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से subscript आप यूज कर सकते हैं फॉन्ट सेटिंग में जाने के बाद, राइट। जो हमारा सेकंड मेथड है वो हम यहाँ पे चेक करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, A two square plus sorry A two square plus B two square equal to C two square, right. तो हमें ए, ए टू यानी कि टू को हमें superscript में लिखना है, बी टू को superscript में लिखना है और सी टू को हमें superscript में लिखना है। तो सिंपली हम इसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। सिलेक्ट करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है अपने माउस से। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ आना है फॉर्मेट सेल्स में, इसमें आप आएंगे।
इसमें आप आने के बाद आपको again same drop down menu open हो जाएगा जो हम होम टैब में जाके करते थे। तो हमें यहाँ superscript डालना है, superscript हम चेक करेंगे और ओपन प्रेस करेंगे। तो देख सकते हैं आप हमारा ए स्क्वायर टू हमारा superscript में हो गया। अगेन हमें बी को भी superscript में डाल, डालना है, तो सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद फॉर्मेट सेल्स यहाँ पे आना है हमें। यहाँ पे आने के बाद हमें superscript को चेक करना है। ओके प्रेस करेंगे, हमारा superscript में आ जाएगा। अगेन टू सेलेक्ट करेंगे हम यहाँ से, ओके प्रेस करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, देन फॉर्मेट सेल्स में आने के बाद हमें superscript सेलेक्ट करना है, यानी कि चेक करना है और ओके प्रेस करना है, राइट। तो ये हमारा superscript आ जाएगा, राइट। तो इस तरीके आप एक्सेल शीट के अंदर में subscript और superscript का मैथमेटिकल या केमिकल या फिर किसी तरीके का भी फॉर्मूला हो जहाँ पे हमें इसका यूज़ करना हो वहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं, राइट। सो थैंक यू. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.